IPL 2018 और उसका 32वां मैच, वो दो टीमें आमने सामने थीं जिनके कप्तानों की परफॉर्मेंस अंडर स्क्रूटिनी रही, Delhi daredevils और राजस्थान रॉयल्स। मैच खेला जा रहा था फिरोज शाह कोटला में और दिल्ली ने इस टूर्नामेंट में अपनी तीसरी जीत हासिल कर ली है राजस्थान के ऊपर 4 रनों से। रेन अफेक्टेड मैच रहा। मैच की शुरुआत में बारिश हुई, दिल्ली की इनिंग्स जब खत्म होने वाली थी तब बारिश हुई। दिल्ली की टीम को खेलने के लिए 18 ओवर दिए गए थे, हालांकि वो सिर्फ 17 ओवर और एक बॉल खेल पाए। राजस्थान की टीम को जब बैटिंग करने के लिए बुलाया गया तो उनका टारगेट रिवाइज किया गया, उन्हें 12 ओवर दिए गए जिसमें उन्हें जीतने के लिए 151 रन चाहिए थे। कम ओवरों के हिसाब से देखा जाए तो एक हाई स्कोरिंग मैच था। दोनों टीमों के गेंदबाजों ने खूब पिटाई खाई और दोनों टीमों के बल्लेबाजों ने अपने सामने वाले गेंदबाजों को जमकर कूटा। राजस्थान रॉयल्स ने टॉस जीता और दिल्ली को बैटिंग करने के लिए भेजा। दिल्ली की शुरुआत बहुत अच्छी नहीं रही, पहले ही ओवर में उनके ओपनर कॉलिन मुनरो आउट हो गए, लेकिन इसके बाद रंग जमाया Prithvi Shaw और shreyas iyer ने। Prithvi Shaw ने पिछले मैच में शानदार खेल खेला था और आज उन्होंने अपने उसी खेल को कैरी फॉरवर्ड किया है बेहतरीन तरीके से। वो जैसे ही आए थे उन्होंने पहली बॉल बहुत अच्छी मिडल करी और अंत तक जब तक वो आउट नहीं हुए, अपनी हाफ सेंचुरी से ठीक पहले वो आउट हुए और तब तक वो बहुत शानदार खेलते रहे। उन्होंने इस मैच में कुल 47 रन बनाए 25 गेंदों पर, जिस दौरान उन्होंने 4 चौके और 4 छक्के मारे। दिल्ली की पहली पार्टनरशिप ज्यादा चली नहीं क्योंकि कॉलिन मुनरो पहले ही आउट हो गए थे। आए बैटिंग करने के लिए shreyas iyer. shreyas iyer ने Prithvi Shaw के साथ मिलकर 40 गेंदों में 73 रनों की पार्टनरशिप की। इस दौरान इन दोनों ने राजस्थान के पेस बॉलर्स की खासी पिटाई की। Prithvi Shaw के बारे में एक बात तय है कि जो लोग उन्हें अंडर 19 वर्ल्ड कप की जीत की वजह से नहीं जान पाए वो IPL की वजह से जरूर जानने लगेंगे। यहां के बाद वो हर घर में जाने जाएंगे। आज उन्होंने मैच के तीसरे ओवर में धवल कुलकर्णी को 2 छक्के और 1 चौका मारा और उसके बाद पांचवें ओवर में जयदेव उनटकट को 2 चौके और 1 छक्का मारा। ऐसा लग रहा था कि ये सारे के सारे जो एक्सपीरियंस बॉलर हैं, जो अच्छे खासे वक्त से खेलते आ रहे हैं IPL में, जिनका अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, वो पहली बार IPL में खेलने वाले इस Prithvi Shaw के सामने टोटली क्लूलेस थे। और इसी क्रम में दिल्ली को दो और खिलाड़ियों ने बैटिंग में सबसे ज्यादा फायदा पहुंचाया, shreyas iyer और rishabh Pant. Rishabh Pant दिल्ली की तरफ से लगातार बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। shreyas iyer ने कप्तानी भी संभाली हुई है और वो जब से कप्तानी संभाली है तब से उनकी बैटिंग और भी ज्यादा बेहतर हो गई है। shreyas iyer ने Prithvi Shaw के साथ पार्टनरशिप करने के बाद rishabh Pant के साथ एक बहुत अच्छी पार्टनरशिप की। यह पार्टनरशिप 100 रनों के नजदीक पहुंची। इन दोनों ने साथ मिलकर 92 रन बनाए और ये 92 रन मात्र 56 गेंदों में आए। दिल्ली के लिए गंभीर के बाद अब मैक्सवेल चिंता का विषय जरूर होंगे। लगातार फेल हो रहे हैं, बॉलिंग में उन्हें लाया जाता है, एक विकेट जरूर निकाल देते हैं आते ही। ये एक टेम्परेरी काम है, उन्हें बैटिंग के लिए रखा गया है, उन्हें अपने दम पे मैच पलटने के लिए रखा गया है, तेजी से रन बनाने के लिए रखा गया है। 5 गेंदों में सिर्फ 5 रन बना पाए। जब वो आए थे 4 ओवर बचे हुए थे, हालांकि बारिश ने उस आखिरी एक ओवर को छोटा कर दिया, उसमें सिर्फ एक ही गेंद फेंकी गई, लेकिन मैक्सवेल को वहां पर मारने के लिए बुलाया गया था, 5 गेंदों में सिर्फ 5 रन बना पाए। राजस्थान की अगर बॉलिंग की बात करें तो उनके बॉलर्स में कोई भी ऐसा नहीं रहा जिसने 9 से कम की इकोनॉमी पे बॉलिंग करी हो। जयदेव उनटकट काफी महंगे बिके हैं, 11.5 करोड़ में, आज फिर से 11 रन पर ओवर से भी ज्यादा की रेट से रन दिए, 4 ओवर में 46 रन दिए। बस उन्होंने अच्छा काम सिर्फ यह किया कि उन्हें आज 3 विकेट मिले। इसके अलावा अपने पिछले मैचेस में खेलने वाले नए खिलाड़ी जोफ्रा आर्चर ने 3 ओवर और 1 बॉल फेंकी, 31 रन दिए, उन्हें सिर्फ 1 विकेट मिला। धवल कुलकर्णी, Prithvi Shaw ने बहुत मारा उन्हें, 3 ओवर में 37 रन दिए, सिर्फ 1 विकेट मिला। और बेन स्टोक्स को अगर देखें तो इस IPL में सबसे महंगे खिलाड़ी हैं। वो जब बॉलिंग करने के लिए आए तो अपने पहले ओवर में उन्होंने मात्र 6 रन दिए, दूसरे ओवर में 8 रन दिए, लेकिन तीसरे ओवर में उनकी पिटाई हुई, उन्होंने 15 रन दे दिए और इस तरह से उनके 3 ओवर में 28 रन गए, उन्हें एक भी विकेट नहीं मिला। बारिश की वजह से दिल्ली को जो 18 ओवर अलॉट हुए थे, दिल्ली वो पूरे नहीं कर पाई क्योंकि दोबारा बारिश आ गई। इसके बाद जब बारिश खत्म हुई, राजस्थान को बैटिंग के लिए बुलाया गया, उन्हें सिर्फ 12 ओवर खेलने को मिले और उनको टारगेट दिया गया 151 रनों का, यानी उन्हें लगभग 12.5 रन प्रति ओवर बनाने थे। राजस्थान ने अपनी शुरुआत ऐसे करी जैसा मालूम दे रहा था कि वो पूरा सोच के आए हैं कि वो ये टारगेट अचीव कर लेंगे। शॉर्ट और बटलर ने साथ मिलकर ओपनिंग पार्टनरशिप की 82 रनों की और ये 82 रन उन्होंने मात्र 40 गेंदों में बनाए। बटलर ने बैटिंग की धुआंधार शुरुआत की और एक वक्त पे जब राजस्थान रॉयल्स के 64 रन बने थे उस वक्त बटलर अपनी हाफ सेंचुरी पूरी कर चुके थे। 18 गेंदों में उन्होंने अपनी हाफ सेंचुरी पूरी की और राजस्थान रॉयल्स के पूरे इतिहास में वो सबसे तेज 50 मारने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। जबकि ध्यान दिया जाए कि यूसुफ पठान कभी राजस्थान रॉयल्स से खेला करते थे और उस वक्त वो अपने चरम पर थे। बटलर ने आवेश खान को इनिंग्स के तीसरे ओवर में 23 रनों के लिए मारा। इसके पहले शहबाज नदीम ने बॉलिंग की शुरुआत की, उन्हें पहले ओवर में 14 रन मारे गए। ट्रेंट बोल्ट जो कि अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, दिल्ली के खेवनहार बन रहे हैं, उन्होंने दूसरा ओवर फेंका और उन्हें 8 रन मारे गए। राजस्थान के बल्लेबाजों की इतनी मार की एक काट मिली, वो थे अमित मिश्रा। बॉलिंग करने के लिए आए, अपने पहले ओवर में मात्र 8 रन दिए। दूसरे ओवर में उन्होंने न केवल सिर्फ 4 रन दिए बल्कि बटलर का बहुत इंपॉर्टेंट विकेट निकाला। बटलर अगर रुके रहते और जिस तरह से वो खेल रहे थे तो यह पक्का था कि वो राजस्थान को आज उनकी चौथी जीत जरूर दिलाते। इस बीच जितने ओवर्स आए उसमें राजस्थान के बल्लेबाजों ने खासे रन बनाए, लेकिन 8वें ओवर में लियाम प्लंकेट ने सिर्फ 9 रन दिए और अगले ही ओवर में जो कि ट्रेंट बोल्ट ने फेंका उसमें 2 विकेट निकले, संजू सैमसन के और बेन स्टोक्स के। तो बेन स्टोक्स का आलम यह रहा कि न वो बॉलिंग में ज्यादा सक्सेसफुल हो पाए न वो बैटिंग में, और ऐसा इस टूर्नामेंट में उनके साथ पहली बार नहीं हुआ है।
यहां से जीतने के लिए 3 ओवरों में 51 रन चाहिए थे। यह मुश्किल तो था मगर नामुमकिन नहीं था और ओपनिंग करने आए डार्सी शॉर्ट ने इस मुश्किल को आसानी में तब्दील करने की पूरी कोशिश करी। उन्होंने मैक्सवेल को उनके ओवर की पहली 3 गेंदों पर लगातार 3 छक्के मारे, लेकिन इसके बाद चौथी बॉल पे भी छक्का मारने के चक्कर में एज लगवा बैठे, गेंद खड़ी हो गई और जाकर सीधे फील्डर के हाथों में गई। डार्सी शॉर्ट ने शुरुआत थोड़ी सी धीमी की थी, लेकिन बाद में 44 रन बना के आउट हुए 25 गेंदों में और इस दौरान उन्होंने 2 चौके और 4 छक्के मारे। उनका स्ट्राइक रेट 176 का था। डार्सी शॉर्ट के जाने के बाद राहुल त्रिपाठी और कृष्णप्पा गौतम ने राजस्थान को जिताने की पूरी कोशिश की, मगर आखिरी ओवर में जो 15 रन चाहिए थे उसमें से सिर्फ 11 बन सके और राजस्थान ये मैच 4 रनों से हार गई। दिल्ली के गेंदबाजी में 2 गेंदबाज ऐसे हैं जिन्होंने शानदार बॉलिंग करी। इतने हाई स्कोरिंग मैच में अमित मिश्रा ने सिर्फ 6 रन पर ओवर दिए, उन्होंने 2 ओवर फेंके और 12 रन दिए। उन्हें एक बहुत इंपॉर्टेंट विकेट मिला जो कि बटलर का था। ट्रेंट बोल्ट ने 3 ओवर फेंके, 26 रन दिए, उन्हें 2 विकेट मिले। आवेश खान जो कि लगातार बहुत अच्छी बॉलिंग करते आ रहे थे, आज उन्हें 2 ओवर में 36 रन पड़े। दिल्ली की इस तीसरी जीत के बाद अगर पॉइंट्स टेबल को देखें तो उसमें बहुत ज्यादा बदलाव नहीं हुआ है, क्योंकि यह मैच बॉटम 4 की उन टीमों के बीच में था जो लगातार हारती आ रही थी। दिल्ली 9 में से 3 मैच जीत के छठे नंबर पे है, अभी तक वो बॉटम पे थी। सबसे नीचे मुंबई आ चुकी है। राजस्थान रॉयल्स नीचे खिसक गई है, उसने भी 8 में से 3 मैच जीते हैं, 6 पॉइंट उसके भी हैं। दिल्ली नेट रन रेट के हिसाब से आगे है। पॉइंट्स टेबल में सबसे ऊपर चेन्नई सुपर किंग्स बैठी हुई है जो 8 में से 6 मैच जीत चुकी है और उसके 12 पॉइंट हैं। IPL का अगला मैच यानी 33वां मैच आज, क्योंकि दिन बदल चुका है, 3 मई को खेला जाएगा चेन्नई सुपर किंग्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच में। यह मैच होगा ईडन गार्डन्स में। लल्लन टॉप क्रिकेट से जुड़ी खबरें आपके लिए लगातार ला रहा है, IPL से जुड़े अपडेट्स सारे के सारे आपको दे रहा है, आगे भी ऐसा करता रहेगा। मेरा नाम है केतन। अगर ये वीडियो आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, ये वीडियो अगर आपको यूट्यूब पे दिख रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो देखिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए thelallantop.com।